देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी कांग्रेस में इस वक्त हलचलें तेज हैं। कहा जा रहा है कि कांग्रेस की जो फर्स्ट फैमिली है, प्रथम परिवार है, यानी गांधी परिवार, उसने तय किया है कि इस बार पार्टी का अध्यक्ष कोई गैर गांधी हो। ऐसा माना जा रहा है कि सोनिया जी ने यह संकेत पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को दे दिया है। अब अगर सोनिया जी ने यह संकेत दे दिया कि गैर गांधी अध्यक्ष हो, तो बड़ा सवाल उठता है कि सूबा दर सूबा जो प्रदेश कांग्रेस कमेटियां हैं वो ये प्रस्ताव पारित करके क्यों भेज रही हैं कि राहुल गांधी को पार्टी का अध्यक्ष होना चाहिए, राहुल जी को कमान संभालनी चाहिए। दो संभावनाएं, क्या वो राज्य पार्टी की वो राज्य इकाइयां गांधी परिवार के प्रति अपने अतिरिक्त स्वामी भक्ति का प्रदर्शन कर रही हैं, या गांधी परिवार की इच्छा के विरुद्ध जाके उनमें इतना साहस है कि वो ये कह रही हैं कि नहीं, राहुल जी आप ही अध्यक्ष रहें। दो सवाल बड़े महत्वपूर्ण हैं ये। इसी बीच shashitharoor और राजस्थान के मुख्यमंत्री ashokgehlot के चुनाव लड़ने की अटकलें हैं। कहा जा रहा है कि थरूर कांग्रेस के कथित असंतुष्ट नेताओं का जो समूह था जी ट्वेंटी थ्री, उसके मेंबर हैं और गहलोत साहब गांधी परिवार के वफादार सिपाही। तो क्या माना जाए कि गांधी परिवार खुद कमान हाथ में न लेके अपने किसी वफादार के हाथ में से कमान सौंपेगा? क्योंकि कांग्रेस को समझने वाले जानते हैं कि गांधी परिवार चुनाव ना भी लड़े अध्यक्ष का, फिर भी कांग्रेस की जो सांगठनिक संरचना है वो ऐसी है कि उसमें गांधी परिवार के पास उतना हमेशा रहता है कि उसका इशारा जिधर होगा जीतेगा वही। और यूं वैसे भी कांग्रेस में गैर गांधी परिवार वाले जो अध्यक्ष रहे उनमें या तो आप देवकांत बरुआ हो जाइए तो कट जाएगा, अन्यथा अगर आप सीताराम केसरी होंगे तो पार्टी के मुख्यालय में धोती फट जाती है। बड़ा संकट है, बड़ी कठिन है डगर पनघट की। कांग्रेस में कमान रहे तो रहे किसके हाथ? गांधी परिवार कह रहा हम नहीं चाहते, तो क्या प्रॉक्सी शासन चलाना चाहती है गांधी परिवार? कांग्रेस में ये सवाल पे पूछा जा रहा।